गूद मॉर्नी स्टूडेंस टूडेवर टॉपिक इस कन्फरंटिंग मार्जिनलिजेशन चेप्टर नमर एट फ्रम सोशल एंड पुलिटिकल लाइफ क्लास एक तो कल हमने पड़ा था प्रमोशन आफ सोशल जस्टर्स उसी को आज हम कंटिन्यू करते हैं जब रिजर्विशन पॉलसी में बनाई जाती है तो उसमें किस तरीके से काम किया जाता है हमारी कंट्री में जितनी भी स्टेट्स गलाइमेंट हैं उनके पास लिस्ट होती है चेट्र्स की और शुडीूल ट्राइब Gregory की और Backward and Most Backward Classes की ऐसे ही लिस सेंटर गवर्मेंट के पास होती है अगर कोई स्टूडेंट्स एजूकेशन इनिस्टूशन में एडबिशन करने जाता है तो उसको अपनी कास्ट का सर्टिफिकेट देना पड़ता है ताकि उसको रिजर्वेशन का फाइदा मिल सके और अगर कोई गवर्मेंट पोस्ट के लिए एपलाई करता है तो उसको कास्ट का सर्टिफिकेट जमा करवाना पड़ता है तबी उनको रिजर्वेशन का फाइदा होता है अगर आप इन कमिटी में आते हैं जैसे दलिद कास्ट या और कोई ट्राइब में आते हैं तो आप लिस्ट में तो हैं तो तबी आपको रिजर्विशन पॉलिसी का फाइदा मिलता है अगर कॉलेज़ में एडमिशन लेनी है specially ऐसे इनस्टिचूशन में जहां पर प्रोफेशनल एजूकेशन दी जाती है जैसे मेडिकल कॉलेज ऐसे कॉलेज़ में एडमिशन लेने के लिए गॉर्मेंट का टॉफ मार्क्स सेट का देती है इसका मतलब है कि जो दलित हैं उस मार्क्स में ज्यादा मार्क्स लाते हैं तो उसे ही एडमिशन मिलेगा इसका मतलब है कि जो दलित है या दूसरी ट्राइबस है ये कट अफ मार्क्स को पार करना होगा उसमें अबो मार्क्स लाने ही पड़ेंगे तब उसको एडमिशन मिलेगी जो अच्छे मार्क्स लाते हैं उनको गौर्मेंट की तरफ से स्कॉलर्शिप भी मिल जाता है यहां पर देखिए इस तरह से स्कीम बनाई जाती है जैसे स्कॉलर्शिप फार स्टूडन्स हो गया पौलीस स्टेशन को खोलने की स्कीम या फिर गौर्मेंट स्कॉल्स ताकि वो ज्यादा से ज्यादा स्कॉल आ पाएं इस स्कॉलर्शिप से स्टूडन्स को माटिवेशन मिल साथ ही साथ जो फाइनेंशल हलब भी मिल जाती है पौलीस स्टेशन में खोलने को लोगों को सेफटी मिल जाती है उनको पौलीस स्टेशन में जाना असान हो जाता है तो जो दूसरी लड़कियां है तो उनको आगे बढ़ने का मौका मिल जाता है और इसमें हमारी कंट्री डेवलप होती है तो इस तरीके से स्कीम त्यार की जाती हैं उनके पीछे कुछ रीजन होते हैं देखा जाता है स्कीम में कि क्या फाइदा होगा लोगों को थैंक यू फार वाटी में इस वीडियो